हेलो दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूँ जापान के बारे में। जापान में हर साल लगभग 1500 छोटे बड़े भूकंप आते हैं। कुत्ता पालने वाले लोग एक विशेष प्रकार का बैग रखते हैं जिसमें मल मूत्र एकत्रित कर सके। जापान में 10 साल के बच्चे को कोई एग्ज़ाम नहीं देनी होती। जापान में शिक्षक और विद्यार्थी एक साथ मिलकर क्लासरूम को साफ़ करते हैं। जापान में लोगों की औसत आयु दुनिया में सबसे ज़्यादा है। जापान में सुमो खेल सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। जापान के पास किसी भी प्रकार के प्राकृतिक संसाधन नहीं हैं। जापान में 20 परसेंट कॉमिक बुक्स प्रकाशित होती हैं। जापान में एक जनवरी को नव वर्ष का स्वागत घंटियाँ बजाकर किया जाता है। जापानी समय के बहुत पक्के होते हैं। यहाँ की ट्रेन 18 सेकंड लेट होती है। जापान में देर रात तक गाना बजाना और नाचना मना है। जापान में एक इमारत ऐसी है जिसमें से हाईवे गुजरता है। जापान चारों ओर से समुद्र से घिरा है, फिर भी यहाँ के लोग मछलियाँ खाने के लिए दूसरे देश से मंगवाते हैं। काली बिल्ली को जापान में भाग्यशाली शुभ माना जाता है। जापान में मोबाइल फ़ोन वाटरप्रूफ होते हैं क्योंकि यहाँ के लोग नहाते वक्त भी फ़ोन का यूज़ करते हैं। जापान में बीस तरह के फैंटा पेप्सी मिलती हैं। जापान में सबसे ज़्यादा सड़कें ऐसी हैं जिसका कोई नाम नहीं है। जापान के लोगों के पास बीस तरह के सॉरी बोलने के तरीके हैं। जापान दुनिया का सबसे बड़ा ऑटोमोबाइल निर्माता है। जापान दुनिया का एक इकलौता ऐसा देश है जिस पर परमाणु बम का हमला हुआ है। जापान में वेंडिंग मशीन में सिक्के डालने पर खाने पीने का सामान बाहर आता है। पूरी दुनिया के मुकाबले जापान के लोगों में अधिक साक्षरता है। जापान के अखबारों में आधुनिक जानकारी और नई नई संशोधनों के बारे में खबरें आती हैं। Thanks for watching this video.